Hello, welcome to my channel Soni's cooking show. दोस्तों, मैं हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ और आज की हमारी रेसिपी है दल कद्दू। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कुकर लेंगे और उसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। हम इसमें ऐड करेंगे छोटे गिलास से पानी, जितना आपका कद्दू हो उस हिसाब से। तो मैंने एक गिलास पानी लिया है क्योंकि कद्दू कद्दू का खुद का भी अपना वाटर होता है। उसके बाद मैंने इसमें दाल डाल दिया है। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ तेज़ पत्ता। दाल और कद्दू की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसमें मैंने डाल दिया है नमक और एक चौथाई हल्दी। और मैं इसमें थोड़ा सा हींग भी ऐड कर दे रही हूँ, लगभग एक दो चुटकी। और अब मैं इसको दो चार सीटी के लिए छोड़ दूँगी। हमें इसे धीमी आंच पे पकाना है ताकि कद्दू और चने की दाल अच्छी तरह से हो जाए। तो ये देखिए मैंने तीन सीटी के बाद इसको निकाल लिया है और ये अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो मैं ले रही हूँ पैन में घी। आप मस्टर्ड ऑयल या कोई अपना वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। साबुत जीरा, और जीरा जब थोड़ा क्रैक हो जाए तो मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च, लहसुन जिसको मैंने काट रखा था, थोड़ा सा अदरक जिसको मैंने चॉप करके रखा है, एक कटा प्याज, और इन चीज़ों को अच्छी तरह से मैं पिंक होने तक भून लूँगी। अब इसमें डाल दे रही हूँ हरी मिर्च, आप इसको अपने टेस्ट के हिसाब से लें, और एक कटा टमाटर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें डालती हूँ एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी या धनिया, जो भी आपको कम लगे। थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है जीरे और गोलकी का पाउडर। तो अब हम सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्सअप कर लेंगे। अब इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा अदरक का पेस्ट, उसमें थोड़ा सा मैंने लहसुन भी मिला रखा था, तो अदरक और लहसुन का पेस्ट, और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। आपके मसाले एडिशनल हैं, आप चाहें तो और भी मसाले अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैं उबली हुई कद्दू और चने दाल को इसमें ऐड कर दूंगी। तो अब देखिए इसको ऐड करके थोड़ी देर तक चलाते रहना है ताकि ये नीचे से चिपक ना जाए, और थोड़ी देर तक इसको धीमी आंच पर ही रखना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये लगभग हमारा कंप्लीट हो गया है, पर इसको थोड़ी देर तक हम और छोड़ेंगे। उसके बाद इसको सर्विंग बाउल में प्लेट सर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसको धीमे आंच पे पका रही हूँ। आप भी बिल्कुल धीमे आंच पे पकाएं। अगर आपको पानी की आवश्यकता लगे तो थोड़ा इसमें पानी को भी ऐड कर सकते हैं। अब मैंने इसमें डाल दिया है गरम मसाला और अब इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। और साथ में इसमें कोरिएंडर लीफ डाल रही हूँ, क्योंकि अब अच्छी तरह से पक चुका है। जब आप इसको उतारने लगे तो इसमें कोरिएंडर लीफ ऐड कर दें। तो ये देखिए हमारा ये दाल बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको बाउल में सर्व करेंगे। आप इसको मेनली रोटी पराठा के साथ ले सकते हैं। ये आपको काफ़ी टेस्टी और डिलीशियस लगेगा। आप इसको चावल के साथ टेस्ट करें या रोटी के साथ टेस्ट करें, जैसा भी आपका मन हो। तो मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.